नमस्ते, खेड़िकर होम मिंड में आपका स्वागत है, आज हम आपके लाए हैं डूसे के साथ खाई जाने वाली चने और नालिल की चटनी, तो एसी ही इजी और डिफरेंट रेसिपीज के लिए हमारे चैनल को प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, तो चलिए रे के निकाल लिया है, 50 ग्राम हमने लिया है गिला नारियल जिसे खोप्रा भी कहते हैं, तीन से चार हरी मिर्च, कड़ी पत्ते, आदा चम्मच जीरा, आदा चम्मच राई, नमक, स्वादानुसा और एक चम्मच तेल, अब हम एक मिक्सिका जार लेंगे, इसमें चलने डालें जीरा डालेंगे, नमक डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे, और नाजिल के छोटे-छोटे पीसेश करके हम इसमें डाल देंगे, अब हम इसका धकन लगा लेंगे, मिक्सिमें 15 से 20 से केंड हम इसे एक बार घुमा लेंगे, 15 से 20 सेकड मिक्सिमे घुमाने के बाद ये देखिए, इसका हलका सा धरदरा पीस गया है, अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसे मिक्सिमें अच्छे से चटनी इसकी बना लेंगे, है यह दिखें हमारी अच्छे से पिसगे है अब हम इसे एक बावल में निकाल लेंगे हुआ है यह देखें चतने को हमने एक बावल में निकाल लिया है अब हम एक प्राइंग पेंगे पेस पर गरम करने रखेंगे, पेन हमारा गरम हो चुका है, अब हम इसमें तेल डालेंगे, एक चमच हमने इसमें तेल डाल दिया है, तेल की गरम होने पर हम इसमें राई डालेंगे, वो राई को हम अच्छे से तड़कने देंगे, अब हम इसमें कड़ी पता डालेंगे, और इस तरके को चटनी में डालेंगे और इस अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह देखे हमारी इजी और टेस्टी चटनी बनकर बिल्कुल तैयार है तो आप इस रेस्पी को ज़रूर ट्राइए कीजेगा और अगर आपको हमाई रेस्पी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें साथी बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको हमाई लेटेस वीडियो मिलते रहें धन्यवाद आपका देन शुब रहे